सो हेलो और नमस्कार कैसे हैं सभी लोग वेलकम बैक टो यूट्यूब चैनल अब लीग इलेवन तो आज हम आ गए हैं वापिस से बात करने अबाउट इंडिया वसेज ऑस्ट्रेलिया पिंग बॉल टेस्ट जी हां ये टेस्ट मैच केला जाना है दोनों महिला टीम के बीच मे और काफी अच्छी शुरुआत थी कल भारत की 132 रन पे एक थे बारिष से पहले आज जो है 276 रन पे 5 विकेट हो गए हैं 89 रन पे चार विकेट गवा दिया है भारत ने जी हां आज मगर एक एक रिकॉर्ड बना है जी हां स्मृती मंधना ने अपना मेड़न टेस्ट अंड और अल्डो मेजारिटी ऑफ प्ले जो है वो बारिष के जैसे दुल जुगा है इसले कल तीसरा दिन होगा और बारत दुबारा से शुरुवात करेगी नहीं इस मैच के अंदर मेट्रिकॉन में जो है बारिष थमने का नाम नहीं ले रही है बिलकुल भी ओवरनाइट प्ले अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया और तो काबिलियत तारीफ है ये बात बहुत जादा और स्मित्री मंदना को जो हम दिल से जो है कॉंग्राचुलेट करना चाते है इस अचीम्मेंट के लिए हाला कि जो सीमर्स ऑस्ट्रेलियन उन्होंने 80 सेकंड ओवर में नहीं बॉल ली और का काफी नचाया भारती है महिलाओ को अपनी धुन पे काफी अच्छी बॉलिंग करी सीमर्स ने और वो जिप दिखा ट्राक के अंदर जो घास थी उसका यूज हुआ तो काफी डिफरेंट लगी पिच्छ फ्रॉम दे वेरी फर्स दे क्योंकि नहीं बॉल के साथ कुछ भी न एंदेन उसके वन मिताली राज जो रन आउट हो गई ड्यू टू आप मिक्स अप विद दीप्ती शर्मा मगर होप करते हैं कल इंडिया तीन सो साढ़े तीन सो चार सो रन तक पहुचे और जो है इस मैच में मजबूत पकड़ बना ले जिससे इस मैच को हार ना सकी क्योंकि तो आलमोस तीन दिन का खेल हो चुका है कल अगर इंडिया आदा दिन भी बैटिंग करती है तो चौते दिन से उस्ट्रेलिया अपनी फर्स सिरू करेंगी तो काफी मुश्किल होगा मेजॉरिटी और मेजर ली यही लग रहा है कि ड्रॉ और टेस्माच मगर देखते क्या हो होता है so I hope that you like this video अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करे शेयर करें और चानल को प्लीज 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 सब्सक्राइब करें thank you so much for tuning in हमारे USP है दिन के दो वीडियो रोज आएंगे और रोज आ रही है